हेलो नमस्कार, मैं प्रदीप कुमार कश्यप, welcome to the my YouTube channel discovery of life news. Mahakali Adishakti Bhavani ही संपूर्ण चराचर जगत की सृष्टि के पालन और संहार की देवी हैं और सदाशिव ही परब्रह्म स्वरूपा महाकाल हैं, जिन दोनों के द्वारा ही समस्त जगत का संचालन होता है। यही आदिशक्ति भगवती तीनों गुणों को उत्पन्न करने वाली है। सृष्टि को चैतन्य रखने वाले त्रिदेव की यह महाशक्ति है। इसके बिना ब्रह्मा सृष्टि की रचना नहीं कर सकते, विष्णु पालन नहीं कर सकते और भगवान शंकर संहार नहीं कर सकते। सर्वेश्वर होते हुए भी शक्ति के बिना शिव भी शव के समान हो जाते हैं। यही महादेवी सात्विक रूप में वैष्णवी, सरस्वती, लक्ष्मी, सीता बनकर आई और भक्तों का कल्याण करती है और तामसिक रूप में महाकाली, कालरात्रि, तारा, वन्य स्वरूप धारण करके भी भक्तों का कल्याण करने में सक्षम है। हमारे प्राचीन ऋषि मुनि के द्वारा सौर विज्ञान में बहुत सारे शोध किए गए और उन, उनके उनके द्वारा प्राप्त हुआ कि प्रत्येक शब्द द्वारा जो गुंजन स्वर है वह वायुमंडल में कंपन करते हुए आका आकाशीय तत्व को पदार्थीय शरीर में कोशिकाओं द्वारा ग्रहण करने की क्रिया को हम मंत्र जाप या शब्द का ग्रहण करने की क्रिया बोलते हैं, जिसका प्रभाव हमारे शरीर पर होता है। ग्रह दोष, कुर्म कर्म, मंत्र तंत्र वेदन, आकस्मिक दुर्घटना दोष निवारण हेतु भगवती महाकालिका का दिव्य चैतन्य मंत्र चैतन्य मंत्र का उल्लेख है, जो इस प्रकार।
प्रत्येक देवी देवताओं का तीन स्वरूप में पूजा पाठ का विधान है। भगवती महाकाली के मंत्र त्रिगुण सिद्धि प्रदान करती है। वो इस प्रकार से हैं, जैसे कि क्रीम, ओम क्रीम, ओम क्रीम ह्रीम हुम, ओम क्रीम क्रीम दक्षिण काल्ये क्रीम क्रीम नमः। इस प्रकार से भगवती महाकाली के जो मंत्र हैं वो त्रिगुण, सात्विक, राजसिक, तामसिक तीनों गुणों को सिद्धि देने वाली हैं। तो मेरे चैनल के माध्यम से दिया हुआ जानकारी अगर आपको पसंद आवे तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। धन्यवाद।